आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे किसी भी सॉफ्टवेयर की शॉर्टकट की बनाना। कैसे? यानी कि जब भी आप किसी सॉफ्टवेयर को ओपन करते हैं तो आप यहाँ पर सर्च में जाकर उस सॉफ्टवेयर का नाम लिखते हैं और सॉफ्टवेयर आपके सामने आ जाता है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे वो सॉफ्टवेयर ओपन हो चुका है। अब मैं इसकी एक शॉर्टकट की आपको ओपन करके बताता हूँ। देखिए, मैंने यहाँ पर कंट्रोल ऑल्ट डब्लू प्रेस किया कीबोर्ड से, तब भी आप स्क्रीन पर देखेंगे वर्ड ओपन हो चुका है। ये कैसे संभव हुआ? यानी कि मैंने ना तो सर्च किया है और ना ही किसी रन के द्वारा कमांड से किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन किया है। यानी कि अपनी ये खुद की एक शॉर्टकट की आप बना सकते हैं और उस सॉफ्टवेयर को ओपन कर सकते हैं। कोई भी सॉफ्टवेयर हो, वर्ड हो, एक्सेल हो, पावर, पेंट, फोटोशॉप, ईटीसी। तो सबसे पहले हम किस इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे उसकी शॉर्टकट की बनाते समय। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए जिस सॉफ्टवेयर की शॉर्ट की बना रहे हैं उस सॉफ्टवेयर को स्क्रीन पर लेके आना है। अब वो सॉफ्टवेयर स्क्रीन पर आता किस तरीके से, सबसे पहले आपको ये सीखना है। देखिए, यहाँ पर आप किसी सॉफ्टवेयर को डेस्कटॉप पर स्क्रीन पर लेके आना है तो यहाँ पर आपको वर्ड, एक्सेल, पेंट काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर नज़र आएंगे। अगर मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर कोई भी डेस्कटॉप स्क्रीन का शॉर्टकट नज़र नहीं आएगा। पहले के सिस्टमों में आपने देखा होगा सेंड ऑप्शन आता था और डेस्कटॉप पर शॉर्टकट की बन जाती थी। अब मैं ये बताऊंगा कि इस स्क्रीन पर यहाँ पर किस तरीके से लाते हैं। तो पहले मैं इस पेंट सॉफ्टवेयर को यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ और वापस मैं वापस यहाँ पर लेके दिखाता हूँ। तो अब आपको क्या करना है, जिस सॉफ्टवेयर को डेस्कटॉप स्क्रीन पर लेके आना है सबसे पहले उस सॉफ्टवेयर का ओपन करना है और यहाँ पर आपको पेंट नज़र आएगा। इसमें पेंट की शॉर्टकट की बनाकर दिखाऊंगा और डेस्कटॉप पर लाकर भी दिखाऊंगा। अब आपको क्या है, यहाँ पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक नज़र ऑप्शन आएगा ओपन फाइल लोकेशन। जैसे ही आप इस लोकेशन पर क्लिक करेंगे तो ये जहाँ इंस्टॉल हुआ होता है शॉर्टकट वो वहाँ पर पहुँच जाएगा स्क्रीन पर। तो आपने देखा ये यहाँ पर नज़र आ रहा है। अब इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर सेंड टू ऑप्शन आएगा। यहाँ से आप डेस्कटॉप क्रिएट शॉर्टकट पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको देखेंगे यहाँ पर आपके सामने पेंट सॉफ्टवेयर निकल कर आ चुका है। अभी आप इसको ओपन करने के लिए डबल क्लिक करते हैं, सॉफ्टवेयर ओपन हो जाता है। या सर्च में क्लिक करेंगे तब आपका सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा।
तीसरा, विंडो आर के द्वारा यहाँ पर आप MS पेंट लिखेंगे तब भी सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा। तो आइए मैं अब इसकी एक शॉर्टकट की बना के दिखाता हूँ, जिससे कि आपको सर्च ना करना पड़े, टाइप ना करना पड़े, एक कमांड से MS पेंट आपका ओपन हो जाए। तो ये कैसे संभव है, तो आइए सीखते हैं। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको प्रॉपर्टीज नज़र आएगा। इस प्रॉपर्टीज पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक शॉर्टकट नज़र आएगा और शॉर्टकट के नीचे आप नज़र आएंगे तो शॉर्टकट की यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ मैं इसकी शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ में क्यू बटन प्रेस करता हूँ। अब क्यू क्यों लगाया है मैंने, आप यहाँ पर कोई भी अल्फ़ाबेट का यूज कर सकते हैं और उसका नाम दे सकते हैं शॉर्टकट का। यहाँ पर आप इसे अप्लाई करेंगे और ओके करेंगे। तो आइए अब हम देखते हैं, ना हम डबल क्लिक करेंगे और ना ही हम किसी सर्च करेंगे। इसका आप हमने जो शॉर्टकट की बनाया है और उसको ओपन करके देखते हैं। तो कंट्रोल ऑल्ट डब्लू हमने प्रेस किया तो अब आप यहाँ को देखेंगे ये सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक ही ओपन हो चुका है। तो आपने सीखा इस तरीके से किसी भी सॉफ्टवेयर की अपनी कमांड बना सकते हैं। और सॉफ्टवेयरों की मैंने शॉर्टकट की बनाई है, जैसे मैंने आप पावर पॉइंट ओपन करना है तो कंट्रोल ऑल्ट के साथ में मैं पी दबाऊंगा तो आप देखेंगे यहाँ पावर पॉइंट ओपन हो जाएगा। तो इससे एक इजी कमांड, नई कमांड आप बना सकते हैं, सीख सकते हैं। और मैंने काफ़ी सारे यहाँ पर कमांडों का प्रयोग किया है, जिस तरीके से आप मैं आपको दिखा रहा हूँ। फ़ोटोशॉप का मैंने शॉर्टकट बनाया है, पावर पॉइंट का, वर्ड का। इसी तरह से अपनी एक अलग से शॉर्टकट की किसी भी सॉफ्टवेयर की बना सकते हैं। यदि आपको सॉफ्टवेयर की शॉर्टकट की बनाने में या ओपन करने में परेशानी आती है तो कमेंट के द्वारा हमें बता सकते हैं। मैं नेक्स्ट वीडियो बनाकर उसको समाधान करूंगा, जिससे कि आपको कोई भी परेशानी नहीं आए।